जारखंड के मंतरी और कॉंग्रिस नेता आलमगीर आलम को ईडी ने गिरफतार कर लिया और के नेजी सचफ संजीव लाल के घरेली नौकर के पास से 37 करोड रुपए कैश मिला था इस मामले में कॉंग्रेस नेता को गिरफतार किया गया है। जो भी सवाल पूछेगे मैंने उनका जवाब दिया है। जो भी सवाल पूछेगे मैंने उनका जवाब दिया है। जो भी सवाल पूछेगे मैंने उनका जवाब दिया है। इडी ने राम को पिछले साल के रफतार किया था। इडी ने दवा किया है कि राम निविदा अवंटन समेथ अन्य सम्मंधी कारें के लिए कमीशन इकठा करता था। और 9% का ये कमीशन उनके भरिष्ट और राचनेताओं के बीच वितरत किया जाता था। आठ मई से रिमान पर लिया है और उनसे लगातार पूचताच चारी है। और इसी मामले में इडी के समन पर आलमगीर आलम मंगलवार को एजनसी के दफतर पहुँचे थे। पहले दिन उनसे साड़े 9 घंटे तक पूचताच होई। बदवार को दूसरे दिन भी उन्हें बलाया गया। साड़े 11 बजे वो एडी आफिस पहुँचे जिसके बाद एडी ने उनसे पूचताच शुरू की थी। 35 करोड रुपे की बरामदगी के मामले में उन्हें पियेस संजीव कुमारलाल और घरेलू सहायक जहांगीर आलम केस सामने बिठाकर पूचताच की की। इस दोरान वो कहीं सवलों के जवाब नहीं दे पाए। अपनी संपती और आय के बारे में भी वो बहुत सारे जवाब नहीं दे पाए।